हलो साथियो मैं राज कुमार आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने परिवार PBR study में कैसे हैं आप सभी दोस्तों अगर आपको भी mathematics नहीं आती है तो बिल्कुल आपको टेंसर नहीं लेना है आज से आपको mathematics आने लगेगी बस इस class को पूरा end तक देखना कैसे समझेंगे इसका पूरा concept पार्ट नंबर 15 में आपने पढ़ा था सम और विसम क्यों यहीं पढ़ा था ना सम और विसम संख्या तो चलें सुरू करें चलो देखो आगे क्या समझना है छोटी वा बड़ी बिन देखिए दोस्तों फ्रेक्शन के बारे में हमने पार्ट 6 या साथ में डिसक्राइब किया अच्छे से आप अगर देखे होंगे तो वह समझ गए होंगे फ्रेक्शन क्या है किसे कहते हैं वह सबच्छे से समझ गए हो जैसे यहां पर तीन नव्याहिदा पांच लिखा है और यहां क्या है साथ चौक्लेट है उसके हिस्सेदार क्या है यहां भी पांच ही है तो यहां पे आप सिंपल सानुमान लगा सकते हो कि जब तीन चॉकलेट में भी पांच लोग खाने वाले हैं और साथ चॉकलेट में भी पांच ही लोग खाने वाले हैं तो भाई किसमें ज्यादा ज्यादा हिस्सा मिलेगा जहा तब आप इस तरह से आसानी से अनुमान लगा सकते हो जैसे दूसरे में अगर हम बात करें यहां पर 14 बटा 7 और यहां पर यह 19 बटा 7 यहां पर भी आप अनुमान लगा सकते हो भाईया यहां पर 14 क्या है? मानन जो biscuit है और यहां 25 किते हैं 14 biscuit में 7 कंवाले है सभी 12 है कितने खाने गते ओज़े तो आपको ये तो पता ही है कि 14 को में न इन दोनों में इसे बढूपा यां immense इसे बढूपा दो यह 수गए दोनों सभी 17 करें जैसे मान लीजिए कि 9 बटा 11 और यहां पर मैंने आपको कहा कि बच्चा एक काम करो 9 बटा 5 इन दोनों में बता कौन बड़ा है अब इसमें भी बताना आसान है जब चाहे उपर की गिंती दोनों बराबर हो या नीचे की दोनों बराबर हो ऐसा अगर कहीं सनी हो गए तो समझ आसान है कैसे यहां पर देखो चॉकलेट कितना है नो है खाने वाले 11 है यहां भी चॉकलेट कितना है नो ही है खाने वाले 5 ही है अब बताओ किसमें ज्यादा ज्यादा मिलेगा या तो खाने वालों की संख्या बराबर हो या चॉकलेट की संख्या बराबर हो अगर हम इस र रंक्या जाद कम हो रही जादा लोग आजाएंगे थोड़ा थोड़ा मिलेगा गम रहेंगे। आपके कहेरा या यह बड़ा है लेकिन यह मुसीबत तो बंहें चोटाबड़ा है पुर्लीоль ermore do अब थोड़ा सा यहां पर ट्रेलर आप देखते जाओ और हाँ एक बात और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो तुरंद कर ले भाई और इस वीडियो को लाइक करें भाबू ठीक है आपकी जिम्मेदारी है अगर इतना आप करते हैं तो हमें बड़ा पांच और यहां पर साथ बटा तीन दिया है अब इसमें हमें कुछ नहीं पता है ना तो उपर उपर का बराबर है ना नीचे नीचे का यहां पर आती है मुसीबत यहां पर हमें समझ में नहीं आता है तो यहां हम एक तरीका करते हैं वो क्या है हम नीचे नीचे के दोनों ह बार हर का LCM निकालते हैं तो इनका LCM आएगा 15 LCM निकालना आप सभी पढ़े हो मैं कई बार आपको पढ़ाया हूँ LCM कितना आएगा बाबू 15 आएगा अब जो LCM आया है उसी LCM में पहली वाली भिन्न के हर से भाग करोगे जब आप 5 से 15 में भाग करोगे यह आप सभी को करना आता भी है इसमें कोई बड़ी बात नहीं है तो आपको मिलेगा कितना तीन भाग फलतीन आया ना इस तीन का में में बाइया हो बाबू हो तीन से 55 में भाग करोगे तो पांचे कर और 5 साथ में गुड़ा करोगे तो 35 आएगा यहां से आप देखो इनसे हमारा परिशे हो रहा है यहां पर हम कुछ सम Zealand पा रहे हैं और नीचे के दोनों अंक से बराबर में बरभर हैं अब यहां से आप अनुमान लगा सकते हो कि कौन छोटा है और कौन बड़ा है है ना जल्दी कमेंट करके बताओ साथ बटा तीन बड़ा है या एक बटा पाँच देखे जो भी छातर बहुत सारा कमेंट करने मैं देख पा रहा हूँ धेर सारा कमेंट आ रहा है अनजना सिंग आपका अभी कमेंट आ रहा है बीने सिंग ठाकूर बिल्कुल कमेंट हारा बाबू पंकत सरमा लेकिन मैं सबका नाम नहीं बोल पाता है क swiftly कुछ इस वीडियो की नाम कमेंट कर दें आपको लिंक मिल जाएगी अगली कलास की सब कुछ इस वीडियो का डिस्क्रेप्शन देखो उसमें अगली सारी कलासों का लिंक दिया है उपर आई बटन में दिया है नहीं मिलता है कोई दिक्कत है नीचे नंबर चल रहा उस पर संपर्क करिए हां चलिए देखे 15 चॉकलेट है खान मिलेगा कौहन बड़ा है बही सींपल सी बात है ये वटाए-55 लेकिन 35 बटा-55 किसका विस् temporada कि इस्टेम से सवाल देखो चलो पढ़ लेना तब डालना नहीं तो पानी डालने पहले चले जाओ पढ़ाई छोड़े पहले पढ़ लो देखो अगर तीन बटा यहां पर दो लिखा और यहां पर लिखा एक बटा तीन चलो बाई गधों बताओ इसमें कौन बड़ा है जल्दी से हर कोई कम कोशिस के कुछ होने माला है नहीं अरे गलत ही तुम कमेंट करोगे यार लेकिन करोगे ना कोशिस तो करोगे अनुभव तो मिलेगा चलो देखो दो और तीन का LCM लेंगे, LCM निकालना मैं पिछली कलास में बता दिया है, उन्हीं जानते हो, तो कमेंट करके बताना ठीक है, दो और तीन का LCM 6 हो गया, जो अभाजे संख्या होती है, उनका गुड़ा करके ही LCM हो जाता, जैसे 2, 3, 6, लिकनी हर जगा लागू नहीं होता, ऐ LCM 6 हो गया, जब LCM में 2 से भाग करेंगे, यानि पहली वाली बिन्न के हर से, तो 3 आएगा, और उस 3 का गुड़ा उपर वाले अंस में करोगे, यानि 3 में करोगे, तो 9 हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 9, ठीक है, अब ये LCM दोनों के लिए आया था, जो आया था, तो इसक कगुड़ा उपर में करो, तो क्या हो जाएगा, ये 2 हो जाएगा, इस तरह से अगर आप यहाँ पर ध्यान दो, तो आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ रही निकल के आ रही बाहर, भाई साब चॉकलेट का एक्जम्पल में पूरे वीडियो में बताया हूँ, क्योंकि हम लोग चॉकलेट ही जानते हो, इसका तेवार भी आता है, देखो समझो, तो 9 बटा 6 बड़ा है, क्यों, क्योंकि 9 चॉकलेट है, खाने वाले 6 है, इसमें 2 ही चॉकलेट में 6 लोग है, तो कौन बड़ा है, बहुत सिम्पल सी बात है, जादा जादा किसमें मिलेगा, इसमे निकला नहीं है, तो यह बड़ा है, बात समझ में आई ना, अब इस तरह से आप छोटी और बड़ी बिन्नों में अंतर कर लेंगे, बोलो कर लोगे कि नहीं, सभी चातर जल्दी से हाँ बोले, फटा फटा बोले, कर लोगे ना, अगर कर लोगे, तो चलो, फिर देखो उसके लिए उसके लिए आप एक काम करोगे, उसके लिए मेहनत करोगे, बाकी कुछ नहीं करना है, मेहनत करना है, देखो, इसमें आप लोग मुझे बताओ, फटा फटा सा भी बताओ, इन दोनों में कौन बढ़ा है बाबू, चलो, इन दोनों में कौन बढ़ा है, इन दोन जानते हो क्या बोलते हैं कि आगे बहुत कुछ जानते हो सब कुछ ना बताओ यहां पर चलो जल्दी से आप सभी मुझे बताओगे फटा फट इन में कौन बड़े हैं कौन छोटे हैं देखो सब में मैंने एक एक जोड़ी दिया है पेयर दिया केला नहीं दिया किसी को इन सब को आपको करना है और बताना है ठीक है